आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स यूट्यूब चैनल अक्षज एंटरेटेन्मेंट पर फ्रेंड्स आप सभी का बहुत सारा प्यार हमारे चैनल को मिल रहा है उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवार फ्रेंड्स हमारे चैनल को जदा से जदा लाइक करें शेयर करें और हाँ फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलें विभी नविश्यों पर वीडियोज हमारे चैनल पर आते रहेंगे Friends, आज हम बात करते हैं इस दियारे God, क्या भगवान है Friends, हम सब के मन में यह सवाल हमेशा गूंटा रहता है कि हम कौन हैं, हम कहां से आये हैं, हम यहां पर क्या कर रहे हैं क्या भगवान हैं, जादतर लोग सोचते हैं कि हम सब को परमात्मा या God ने मनाया है उन्होंने ही समग्र स्रिष्टी की रचना की है वह अनंत हैं हिंदू धर्म में जादा तर लोग हनमान जी, गनेश्ची, शिव जी जैसे नामों से भगवान को जानते हैं किन्तु मेरे जैसे लोग यह सोचते हैं कि भगवान ने तो हमें बना दिया लेकिन भगवान को किसने बनाया, वैसे तो यह दिमाग घुमा देने वाला सवाल है लेकिन हम सब में यह जानने की उत्तुता हमेशा बनी रहती है वैसे तो इसका वर्डन करना तो हूंकिन नहीं है लेकिन फिर भी हम इस वीडियो के माध्यम से भर्वान को समझने की कोशिश कर सकते हैं फ्रेंड्स भगवान पर ब्रह्म हैं अनादी हैं हिंदु शास्त्रों में भगवान अर्थात परमात्मा को ओम के स्वरूप में दर्शाया जाता है तो फिर यह ओम का स्वरूप क्या है आए समझते हैं इस स्वरूप को फ्रेंड्स यह पर्म तत्व ब्रह्म स्वयम ग्यान स्वरूप नित्य अर्थात ब्रह्मा विश्नु और महेश वह खुद ही हैं गोड अर्थात ब्रह्म परमात्मा फ्रेंड्स अगर अंग्रेजी शब्द गौड की व्याख्या करें तो G for generator उत्पन करना O for operator पालन करना D for destroyer नाश करना Friends ये नित्य एविनाशी तत्व ब्रह्म अनंत और अनाधी है आधी अन्त और मध्य में दृष्टा स्वरूप विद्यमान है दृष्यन नहीं है वै सर्वग्य सर शक्तिमान सनातन सर्व्यापी सर्वगुण संपन्य प्रेम स्वरूप तदा सत्चित आनंद स्वरूप हैं यह सर्व्यापी चेतन आत्म तत्व सब में है अनू अनू में है अर्थात वे सब में है और सब उसमें है फिर भी वे सबसे परे हैं सब का निमित कारण हैं वे सुक्षम से भी सुक्षम और विराट से भी विराट हैं वे वरक्ष में बीच और वीज में वरक्ष सुरूप में इस्तित हैं यह चेतन तत्व सेकंड से भी शुक्षम और युगों से भी विराठ है जिस तरह यह तत्व पिंड में हैं उसी तरह यह तत्व ब्रह्मान में भी है इसकी जड़ प्रकरती दृश्यमान है भौतिक परदात द्रव्य गुण जिनके नाम है और नाश है वे दिखत होते हैं प्रंतु अमर अनामी और नाम कुन से भी नियारा चेतन भ्रम दखता नहीं है वह आनंदि प्रेम स्वरूप तथा एवड़ननी यह हैं उनका वड़नन नहीं कि आ जा सकता शब्दों में से उनका वड़नन नहीं हो सकता प्रमात्म्थम के सिवा किसी और भाषा को नहीं समझते हैं, प्रेम का एक शब्द वर्षों के ग्यान से ज़्यादा प्रकाशित माना गया है, यह तत्व इंद्रिये मन पुद्धी से भी परे है, फ्रेंड्स वह शुन्य से भी सुन्दर और सदोधित है, आत्मा पानी के एक बूंद के समान है, जो परमात्मा विशाल समुद्र है, पानी की बूंद को अगर समुद्र में गिराएं, तो वह अपना स्तित्व गुमा देती है, कि खुद दर्या बन जाती है, फ्रेंड्स, शृष्टी के तीन कारण है, पहला कारण है, निमित कारण, जो बनाने वाला है, लेकिन बनावट से परे है, जैसे कि बि जिसके मिना कुछ भी नहीं बन सकता, जो खुद बनावट के अंदर होता है, जैसे कि मिटी कुम्ब के अंदर स्थाई रूप से होती है, इसलिए मिटी कुम्ब में उपादान कारण है, फ्रेंड्स, तीसरा कारण होता है, साधारन कारण, जो बनावट में साधारन कारण हो निमित्त कारण है, जड़ तत्व प्रकर्ति स्रिष्टी का उपादान कारण है, फ्रेंड्स प्रकर्ति ही प्रकर्ति का उपभोग करती है, द्रव्य ही द्रव्य को खाता है, गुनों को द्रव्य से अलग नहीं किया जा सकता है, चीनी में से मिठास को अलग नहीं किया जा सकत होता है इसलिए यह सिद्ध होता है कि जीव तो केवल प्रकरती का उभोग करने में रचना में एक साधारन कारण है चेतन तत्व ब्रह्म निमित्त कारण है फ्रेंड्स हमारे चैनल अक्षच एंटरेटेंड्मेंट को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट बाक्स में अपने कीमती सुझाव हम तक पहुचाएं